ganesh chaturthi का पर्व पूरे देश में धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। ganesh chaturthi न केवल देश में बल्कि विश्व में बहुत धूमधाम के साथ मनाया जाता है। भगवान गणेश को कई प्रकार के फल का भोग लगाया जाता है, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मोदक का है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान गणेश को मोदक बेहद पसंद है, लेकिन क्या आप जानते हैं ये मोदक बनाया कैसे जाता है? तो चलिए आज हम आपको बताते हैं और दिखाते भी हैं कि आखिरकार भगवान गणेश को जो मोदक इतना ज़्यादा प्रिय है, जो उनको पसंद है। ऐसा कहा जाता है कि मोदक के बगैर भगवान गणेश की जो पूजा है, आराधना है, वो पूरी नहीं होती है। तो चलिए आज आपको बताते हैं कि आखिरकार ये मोदक किस तरह से बनाया जाता है। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहाँ पर मोदक बनाया जा रहा है और यही वो मोदक है जो भगवान गणेश को चढ़ाया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं ये जो मोदक के अंदर सामग्री डाली जाती है और इसकी शुरुआत कैसे होती है। सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगी, आप अपना नाम बताइए और ये भी बताइए साथ में कि किस तरह से शुरुआत होती है मोदक की।
अच्छा, मेरा नाम अनघा है और मोदक की शुरुआत पहले नारियल से, नारियल और गुड़, गुड़ का नैवेद्य चढ़ाया जाता है। नारियल लाया जाता है, उसमें गुड़ डाल के वो पूरा हिला के ड्राई बनाया जाता है। उसमें किशमिश और बदा बादाम काजू सब डालते हैं हम लोग।
हम्म।
जब वो सूखा हो जाता है तो हम ऐसे जो मोदक का जो आउटर का भाग होता है, वो कवर होता है, उसमें वो डालते हैं और उसको ऐसा शेप दे के हम उसमें उसको फिर से उबालते हैं।
हम्म। हम्म।
उबालते मतलब स्टीम करते हैं।
अगर सामग्री की बात करें, ये जो सामग्री है इसमें खास तौर पे किन-किन चीज़ों का इस्तेमाल होता है?
सामग्री में नारियल, गुड़, इलायची, काजू, किशमिश सब रहेगा। और ये आटा जो रहता है वो राइस का बनाते हैं, मतलब तांदूल का बनाते हैं और वो उबाला जाता है।
हम्म।
साथ में जितना भी हम आटा लेंगे ता, तांदूल का, उसी उसी के हिसाब से एक भाग पानी और एक भाग आटा लेके उबालते हैं। उसमें एक चम्मच ये तेल डालते हैं और थोड़ा नमक टेस्ट के हिसाब से।
हम्म।
और वो ऐसा पूरा अ, क्या बोलते हैं उसको, गट्टा, हिंदी प्रॉब्लम, हाँ
हाँ, कोई बात नहीं, आप किसी भी भाषा में बोलिए, मोदक इतना प्रिय सबको ही है कि समझ में आ जाएगा।
हाँ, तो हाँ,
जी बताएं।
उसको हम उकड़ बोलते हैं। तो ऐसे उकड़ बनाई जाती है और उसमें ये जो नारियल का बनाया है, सारण बोलते हैं मराठी में उसको, तो वो डाला जाता है और वो एक साथ में ऐसे शेप बना के फिर से स्टीम किया जाता है, तो उसको हम मोदक बोलते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो चलिए आपकी सहयोगी भी हैं जो बराबर, अ, मोदक बनाने में, अ, सहयोग कर रही हैं, इनसे भी जानते हैं। आप बहुत देर से मोदक बना रही हैं, आप बताइए कितना मेहनत है और किस तरह से पूरा प्रोसेस है?
हाँ। हाँ, मेहनत तो बहुत है <laughs> और पेशेंस का काम है और स्किल का भी, प्रैक्टिस से ही वो आ जाता है।
हम्म।
और ये जो पहले बनाया है, जो पकाया हुआ है आटा, इसका चावल का आटा पकाया है, उसका एक गोला बना के उसको बाउल जैसा शेप देते हैं।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा, ये जो आप बना रही हैं इसी को आप बता रही हैं कि इस तरीके से शेप देते हैं।
और बाउल, हाँ। हाँ, बाउल जैसा शेप देते हैं और उसके बाद में उसको ऐसा दबा दबा के
जी। हम्म।
शेप बनाया जाता है। और बाद में उसमें ये जो अंदर का स्टफिंग बनाया है नारियल और गुड़ का, वो स्टफिंग इसमें डालते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
और ये बहुत धीरे धीरे ऐसे उसको बंद करना पड़ता है ऊपर से।
हम्म। हम्म।
और बाद में एक केसर का एक ऐसा लगाया जाता है उस पर, तो वो अच्छा दिखता है उसमें।
हम्म।
और बाद में ये स्टीमर में रखा जाता है और स्टीम करके एक 10-15 मिनट तक स्टीम करना पड़ता है उसको।
हम्म।
और उसके बाद में वो मोदक के साथ घी, प्योर घी जो रहता है ना, वो खाया जाता है।
हम्म।
उसी से उसका स्वाद ज़्यादा बढ़ता है।
अच्छा।
घी तो मस्ट है उसके साथ में।
अच्छा, और उसके बाद ही मोदक पूरा होता है।
पूरा होता है, हाँ। <laughs>
अ, जैसे कि अ, शायद स्टीम के लिए उसमें रखा हुआ है।
हाँ, स्टीम के लिए उसमें रखे हुए हैं।
जी, तो वो तैयार होने के बाद आप फिर उसको स्टीम करेंगे।
हाँ, स्टीम करेंगे। ये ड्राई नहीं होना चाहिए क्योंकि ये बनने में टाइम लगता है ना, तो वो अ, हम कभी गीले कपड़े से भी कवर करके रखते हैं।
जी। हम्म।
जब ज़्यादा बनाने होते हैं तो वो ड्राई नहीं होना चाहिए। ड्राई हो जाता है तो फट जाता है वो स्टीम करते वक्त, इसलिए वो ढक के रखना पड़ता है उसमें।
अच्छा।
और अभी ये नीचे स्टीमर पानी रहेगा, वो उबल के स्टीम आ जाएगी तो ये अच्छी तरह से पक जाएगा।
हम्म। ओके, तो ये पूरा प्रोसेस है मोदक बनाने का और यही वो मोदक है जो भगवान गणेश को इतना प्रिय है।
हाँ, प्रिय है, हाँ।
अ, इसको बनाने में कितना वक्त लग जाता होगा?
बनाने में बनाने में कितना बनाना है उसके हिसाब से क्वांटिटी कितनी है, क- कम से कम पचास साठ मोदक बनाने के लिए तो दो घंटे लग जाते हैं पूरा प्रोसेस करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो कमर्शियली करते हैं वो तो कम टाइम में बना सकते हैं लेकिन हम इतने बड़े पैमाने पे पहली बार किया है।
हाँ, उनको तो रोज आदत है। जी।
ये डेढ़ सौ कम से कम हमने बनाए हैं आज।
हम्म।
हम्म, तीन घंटे लग गए उसके लिए।
हम्म।
तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मोदक को बनाया जा रहा है। यही वो प्रोसेस है जो मोदक को बनाते समय अपनाना पड़ता है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मोदक बनाने के लिए नारियल के साथ ये वो सामग्री है जिसको तैयार किया जाता है। काफ़ी वक्त इसमें लगता है और फिर उसके बाद मोदक का जो रूप है जो हम आमतौर पर देखते हैं वो ये बनकर तैयार होता है और उसके बाद वो अगले प्लेट में पहुंच जाता है और फिर यहाँ से उठकर वो स्टीम वाले में जाता है। उसमें रखने के बाद बाकायदा स्टीम किया जाता है और फिर ये मोदक पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाता है। तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कितना मुश्किल भी है और ये मुश्किल इसलिए भी उतना नहीं लगता क्योंकि ये भगवान गणेश को चढ़ाया जाएगा जो काफ़ी प्रिय है। और ऐसा कहा जाता है कि भगवान गणेश जब प्रसन्न होते हैं तो आपकी और हमारी तमाम जो मनोकामना है वो भी पूरी कर देते हैं। तो ऐसे में भगवान गणेश को चढ़ाया जाने वाला ये मोदक कष्टकारी नहीं लगता बल्कि लाभकारी दोनों तरीके से है। एक और भगवान गणेश बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। तस्वीरों में आप देख रहे हैं यही वो मोदक है जो भगवान गणेश को बेहद प्रिय है और उनको चढ़ाने के लिए आप देख सकते हैं पूरी तरीके से तैयार है। लेकिन एक सवाल है कि आखिरकार भगवान गणेश को मोदक इतने प्रिय क्यों हैं और उनको मोदक क्यों ज़रूर चढ़ाया जाता है? तो चलिए पूछते हैं कि क्या इसके पीछे कोई कहानी है?
हाँ, इसके पीछे एक कहानी है। ऐसा कहा जाता है कि शिवजी अपने कमरे में ध्यान या साधना कर रहे थे और बाहर उन, उन्होंने गणेश जी को खड़ा कर दिया था दिया था चौकीदारी करने के लिए कि कोई डिस्टर्ब ना करे उनको। और परशुराम जी आ गए शिव जी से मिलने, तो उन्होंने गणेश जी ने मना कर दिया। तो गुस्से में आकर परशु जी ने उनका जो परशु था, उनका शस्त्र, उससे गणेश जी का दांत काट दिया। तो वो काटने से वो खा नहीं पा रहे थे सब खाना। तो पार्वती को, पार्वती जी को, माँ पार्वती जी को चिंता हो गई कि ये कैसे खाएगा। तो उन्होंने ये सॉफ्ट मोदक उनके लिए बनाए और तब से उनको ये ज़्यादा प्रिय है, ऐसा कहा जाता है।
<laughs> क्योंकि भगवान गणेश की अगर बात करें तो कई प्रकार की कहानियां हैं उनको लेकर, लेकिन जो आपने मोदक को लेकर कहानी बताई है और देखा जाए तो जिस तरीके से मोदक की पूरी विधि है, खाने में भी काफ़ी सॉफ्ट है।
हाँ। हाँ, बिल्कुल सॉफ्ट है, कोई भी खा सकता है।
तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में ये मोदक पूरे तरीके से बनकर तैयार हो चुका है जो अब स्टीम के लिए जाएगा। और कहा जाता है कि भगवान गणेश को मोदक बेहद प्रिय हैं। तो आपने जाना कि आखिरकार मोदक के पीछे कहानी क्या है। तो ऐसे में जब भी आप पूजा करने जाएं और भगवान गणेश से चाहते हैं कि आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी हो, तो आप कोशिश करें कि भगवान गणेश को मोदक ज़रूर चढ़ाएं।